गुड इवनिंग दोस्तों, आज हम लोग इलेवेंथ क्लास का वीडियो शूट करने जा रहे हैं और बहुत दिनों से हम लोग सोच रहे थे कि इलेवेंथ क्लास चालू करना है, इलेवेंथ क्लास चालू। अब फोन भी आ रहा था, इलेवेंथ क्लास लाइट लगता है कि कम है ना, तो बहुत ज़्यादा लाइटिंग में भी पढ़ाना नहीं चाहिए, ज़्यादा लाइटिंग ठीक ना तो लाइटिंग होनी ही चाहिए जितना से किसी हानि ना हो। बहुत दिनों से कॉल आ रहा था, सर इलेवेंथ क्लास कब चालू होगा, इलेवेंथ क्लास कब चालू होगा, लेकिन हम चाह रहे थे कि इलेवेंथ क्लास जितना जल्दी चालू हो जाए, है ना। चलिए, तो आज हम लोग इलेवेंथ क्लास चालू ही कर लिए हैं। तो जनरली आज हम इलेवेंथ क्लास के बारे में ज़्यादा नहीं, बहुत छोटी क्लास रखे हैं जिसमें इलेवेंथ क्लास संपूर्ण किया जाए। इलेवेंथ क्लास केमिस्ट्री आपको जो पढ़ाएंगे के बारे में रोज रोज क्या बताना है कि वो कौन है, पहले तो यही से शुरुआत कर लिया जाए। क्या नाम है, क्या नाम है ये तो आपको नजर आ ही रहा होगा कि क्या नाम है, है ना। चलिए, तो क्या नाम है ये तो क्लियर हो गया कि जो आपको इलेवेंथ में केमिस्ट्री पढ़ाएंगे उनका क्या नाम है ये। चलिए, फिर इलेवेंथ के लिए केमिस्ट्री में जो ट्वेल्थ का सेक्शन होता है वो इलेवेंथ का सेक्शन ही होता है, दोनों का सेक्शन में अलग होता है, लेकिन क्वेश्चन पैटर्न एकदम सेम टू, यानी इलेवेंथ का केमिस्ट्री का क्वेश्चन पैटर्न और ट्वेल्थ का केमिस्ट्री का क्वेश्चन पैटर्न एकदम सेम टू। दूसरी बात है, मैं आपको बता दूं कि मैं बाइलिंगुअल पढ़ाऊंगा इस बार, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ाऊंगा। तो भी डिफिनेशन मैं लिखूंगा इस बार, वो हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा, हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में होगा। तो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो हिंदी में अपना नोट कॉपी तैयार करेंगे, अच्छे से तैयार करेंगे, और जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो इंग्लिश नहीं। आज मात्र सिलेबस का एक घंटी हम रखे हैं और आप लोग पूरी सिलेबस की आज जानकारी लेंगे। मैं आपको बता दूं कि इलेवेंथ का जो क्वेश्चन पैटर्न है और ट्वेल्थ का जो क्वेश्चन पैटर्न है एकदम सेम टू सेम रहेगा। ट्वेल्थ में भी यही थ्योरी सत्तर नंबर का है और प्रैक्टिकल बीस नंबर का है और टोटल सौ नंबर का है। इलेवेंथ का एकदम सेम टू सेम प्रक्रिया है, थ्योरी सत्तर नंबर का है, प्रैक्टिकल तीस नंबर का है और टोटल सौ नंबर का है। थ्योरी सत्तर नंबर का, प्रैक्टिकल तीस नंबर का और टोटल सौ नंबर का। ये आपका है केमिस्ट्री का थोड़ी सी जानकारी मैं आपको, यानी जो मैं पढ़ाऊंगा वो थ्योरी सेक्शन होगा और कॉलेज और स्कूल में जहां पर एडमिशन लेंगे वहां पर प्रैक्टिकल का आपके एग्जामिनेशन होगा और वहीं से आपको नंबर दिए जाएंगे। यानी मैक्सिमम लोग का लगभग आपका छब्बीस नंबर दिए, प्रैक्टिकल में छब्बीस से उनतीस नंबर दिए जाते हैं मैक्सिमम।
तो खुश होता है, बहुत ज़्यादा खुश होता है, एकदम अपना फैमिली में आ गया मैटर दिया जाता है। लेकिन ऐसा वो अपना बाल बच्चा के क्वेश्चन भी तो खड़ा होती है कि तीस दिए तो पच्चीस से सबका स्टार्टिंग है, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, यही प्रैक्टिकल के प्रावधान। बाकी वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, सबको मिलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा माथा लगाने के जहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट नंबर दिया जाएगा वहाँ कोई माथा नहीं लगा। मैं आपको बता दूं कि जो थ्योरी होगा सत्तर नंबर का, थ्योरी होगा सत्तर नंबर का, उसको पढ़ना बहुत जरूरी होगा। और सत्तर नंबर थ्योरी पढ़ने के लिए यहीं से क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो तीस नंबर जो फोकट का है वो तो फोकट का है ही, दोनों मिला के सौ नंबर का होगा और सत्तर नंबर का होगा, उसी में आपको स्टार्टिंग हो रहा है थ्योरी सत्तर नंबर। वहीं से मैं आज स्टार्ट कर रहा हूँ, ध्यान से देखिए। ये केमिस्ट्री सत्तर नंबर लाने के लिए इस सेक्शन आपको पढ़ने, कितना नंबर लाने के लिए, तो सत्तर नंबर लाने के लिए आपको पढ़ना, सत्तर मार्क्स लाने के लिए, सत्तर नंबर लाने के लिए आपको तीन सेक्शन पढ़ने हैं। एक का नाम है फिजिकल केमिस्ट्री, दूसरा का नाम है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और तीसरा का नाम है, बता दूं कि फिजिकल केमिस्ट्री जनरली इलेवेंथ में थोड़ा ज़्यादा रहता है, क्वेश्चन ज़्यादा रहता है और इससे क्वेश्चन तीस नंबर का फिजिकल, ऑर्गेनिक से आपको अठारह से बीस नंबर का रहेंगे लगभग, और इनऑर्गेनिक से अठारह से बीस, मतलब इलेवेंथ में सबसे ज़्यादा ध्यान फिजिकल केमिस्ट्री। तो आपको सबसे ज़्यादा ध्यान, सबसे ज़्यादा ध्यान फिजिकल केमिस्ट्री। अगर कोई बच्चा ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक न भी पढ़ता है तो बारहवा में जाते जाते उसका बेसिक यहीं से चालू होता है, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक, तो वहां जाके भी कवर कर लेता है। लेकिन जिस बच्चा का इलेवेंथ का फिजिकल खत्म होता है तो वो जीवन में नहीं पढ़ पाता। ट्वेल्थ में जाने के बाद आपका ऑर्गेनिक का भी बेसिक इलेवेंथ का मिल जाएगा, इनऑर्गेनिक का बेसिक आपको मिल जाएगा, लेकिन फिजिकल का कोई चीज़ आपको नहीं मिलेगा। यानी फिजिकल केमिस्ट्री जो बच्चा इलेवेंथ में पढ़ लिया सो पढ़ लिया, का जीवन में बहुत उपयोग। लेकिन जो बच्चा अगर गलती से इलेवेंथ में फिजिकल केमिस्ट्री नहीं पढ़ा दोस्त, समझो को पूरा जीवन में फिजिकल केमिस्ट्री फिर नहीं, कभी नहीं पढ़ पाता है। इसका मतलब जीवन में अंतिम बार कहिए या पहली बार कहिए, दोनों बार कहिए तो कुछ गलत नहीं होगा। तो फिजिकल केमिस्ट्री उसको पढ़ने का मौका मिलता है first time and last time, first and last time उसको मिलता है। तो कोशिश कीजिए कि ये अंतिम बार ही है और फिजिकल केमिस्ट्री फर्स्ट टाइम नहीं है, क्योंकि इसके बाद भी अंतिम ही हो जाता है। तो इलेवेंथ का फिजिकल दोबारा जीवन में फिर मिलता उलता नहीं, हम ही से कहिएगा तो खुद ही मैं पढ़ा नहीं पाऊँ।
मतलब जब इलेवेंथ का बैच जब तक शुरू नहीं होता है तब तक फिजिकल केमिस्ट्री का शुरुआत नहीं हो पाता। तो तीन सेक्शन पढ़ना है, फिजिकल केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक। फिजिकल से सबसे ज़्यादा नंबर रहेंगे, ये सबसे ज़्यादा ध्यान फिजिकल। चलिए इसके बाद मैं आगे थोड़ा सा बढ़ूं। इसके अलावा केमिस्ट्री के कुछ महत्वपूर्ण भाग और हैं, लेकिन वो इंटरमीडिएट में नहीं पढ़ना है, बात को समझना है, आईएससी में नहीं पढ़ना है। जैसे इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री का मतलब हुआ कि आप प्लास्टिक इंजीनियरिंग करेंगे, आप इंजीनियरिंग करेंगे तो कुछ वहां पढ़ना है। तो ये जो हम ब्रांच अभी लिखे हैं ये इंजीनियरिंग का सेक्शन, ये मेडिकल का सेक्शन है, लेकिन टेन प्लस टू में अगर आप प्लास्टिक इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो वहां पर आपको इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री पढ़ाया जाएगा, एनालिटिकल केमिस्ट्री पढ़ाया जाएगा। आप आगे चल के इसरो में काम करेंगे या डीओ में काम करेंगे और देश आपके हाथों में जिस दिन सौंप दिया जाएगा ना दोस्त, एटम बम पर आप काम करना, एटम पर काम करना, देश के लिए जब करना शुरू कर आपको न्यूक्लियर केमिस्ट्री, एपीजे अब्दुल कलाम इसी पर काम किए और यहां से एटम बम मान किए। जब देश के लिए कुछ करने चलेंगे तो केमिस्ट्री, जब देश के गरीब जनता के सेवा की मन में भावना आ जाएगी, लगता है कि डॉक्टर और सेवा करें तो बायो केमिस्ट्री, सब मेडिकल यही देश के। बाकी अगर आपको लगता है सर ठीक करें, केमिस्ट्री के दुनिया में कुछ कार्य करें, नया क्रांति लाएंगे, आपको इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री सर्च वगैरह करना, नया अप्लाई करना है, एनालिटिकल केमिस्ट्री। जैसे जैसे आप टेन प्लस टू कर लेंगे आगे आपका ब्रांच देश के लिए अभी ये सब नहीं है। टेन प्लस टू में थोड़ा सा इससे निश्चिंत रहिए। टेन प्लस टू में यही तीनों केमिस्ट्री, टेन प्लस टू में फिजिकल पढ़ना है, ऑर्गेनिक। आगे जब टेन प्लस टू से आगे बढ़िएगा देश ये चारों केमिस्ट्री, लेकिन जब समय आएगा तो चलिए अब हम आते हैं syllabus of physical chemistry eleventh class. ये इलेवेंथ क्लास और इलेवेंथ क्लास यानी ये जो सिलेबस आपको हम लिखे हैं एकदम इलेवेंथ क्लास के और फिजिकल का सिलेबस लिखे। तो बच्चे इंग्लिश मीडियम से है उनका सिलेबस मैं हूँ, तो बच्चे एकदम शुद्ध खाटी देहाती हिंदी मीडियम से दोस्त के लिए मैं हिंदी में लिखा हूँ भाई। पहला लेसन है रसायन शास्त्र के अवधारणाएं। जितना भी केमिस्ट्री के बेसिक बातें हैं, जितना होता है हर बेसिक से बेसिक यहाँ लिखा हुआ है। बेसिक, बेसिक का मतलब होता है यही केमिस्ट्री का हर बेसिक इसी लेसन में आपको केमिस्ट्री के हर बेसिक बातें इसी में पढ़, इधर उधर जाने की जरूरत ही नहीं। जब बेसिक चीज पढ़ लीजिएगा तो सेकंड नंबर में आपको परमाणु संरचना पढ़ाएंगे, स्ट्रक्चर ऑफ एटम के। जब परमाणु संरचना आपको मैं पढ़ा लूंगा ना, स्ट्रक्चर ऑफ एटम पढ़ा लूंगा, उसके बाद रेडियो सक्रियता एक घटना है एक चैप्टर के रूप में, इसमें से रेडियो एक्टिव और रेडियो एक्टिविटी में तीसरा तीसरे फेज पर। चलिए इसके बाद में थोड़ा सा रेडियो एक्टिविटी बाद में क्या, पदार्थ की अवस्था और पदार्थ की तीन अवस्था, ठोस, द्रव और गैस। लेकिन ठोस में यहाँ ना पढ़ाऊं, ये कुछ लोग सर यहाँ द्रव और गैस लिखे, गैस और द्रव लिखे, उस ब्रह्मा में पढ़ा द्रव और गैस की। सिलेबस बनाने वाले उस द्रव गैस को दो भागों में बांटा है। बारहवां क्लास में ठोस रखा है और इलेवेंथ क्लास में गैस और। अब टेंशन ना ले, हम जीरो लेवल से गैस और द्रव पढ़ाएंगे, आगे में हर बात आपको स्टेट ऑफ मैटर गैस। जब आप इतने जानकारी आपको हो तो ऊष्मा गति की एक चैप्टर है, थर्मोडायनेमिक्स चैप्टर है, थर्मोडायनेमिक्स इसका स्टडी मैं कराऊं। इस चैप्टर में पढ़ना, जाड़ा के दिनों में वस्त्र ज्यादा गर्माहट देते हैं सूती, आप इसी चैप्टर में पढ़ना है। गर्मी के दिनों में सुराही का जल क्या होता है, चैप्टर में पढ़ना है। गर्मी के दिनों में जीभ निकाल के हाँफता है क्यों, चैप्टर में पढ़ना है कि आपका जो छत है उसको रुखड़ा बनाया जाता है क्यों, चैप्टर में पढ़ना है। पानी के टंकी जेनरली काला होता है क्यों, ऊष्मा से संबंधित शाम में एक चैप्टर है इक्विलिब्रियम जिसको कहते हैं, ज़्यादातर आपको एसिड बेस के बारे में पढ़ने और कुछ नई नई चीज़ें मैट्रिक्स हट के यहाँ पर, और एक नई चीज़ शाम में क्या होता है इक्विलिब्रियम एसिड बेस के बारे में इसमें पढ़ाया जाएगा। लास्ट में की लास्ट में ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन की जानकारी आपको दी। सारी जानकारियां फिजिकल केमिस्ट्री में आपको हम ये सात लेसन की सभी जानकारियां मैं फिजिकल केमिस्ट्री में ही दूंगा और मैं कोशिश करूंगा कि आपका फिजिकल केमिस्ट्री पहले फर्स्ट राउंड में ही निकल और अच्छे तरीके से निकल। पढ़ने के बाद लगे कि सर एकदम गर्दा उड़ गया फिजिकल। जब आपका फिजिकल समाप्त हो जाए तब मैं आपको स्टार्ट करूंगा सिलेबस ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का। इसका पहला लेसन परिचय देंगे, इंट्रोडक्शन देंगे, क्या किया ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कैसे कैसे जन्म लिया, काहे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ते हैं, पूरा डिटेल इसका इंट्रोडक्शन होगा, परिचय। उसके बाद सबसे ज़्यादा ऑर्गेनिक टाइम मरता वह है नोमेनक्लेचर। नोमेनक्लेचर में सबसे ज़्यादा टाइम मरता अच्छा खासा एक महीने, एक महीने के चैप्टर। उसके बाद सभी छोटी छोटी चैप्टर है। समाव्यवता मैट्रिक में नाम सुने होंगे, समाव्यवता आइसोमरिज्म कहते हैं, छोटी सी टॉपिक है, ज़्यादा बड़ी। आइसोमरिज्म जब आप सीख जाएंगे ना, तब आपको हम रिएक्शन सिखाएंगे कैसे रिएक्शन बनाया जाता है, वो भी जीरो लेवल से। इसमें लेवल में कोई दिक्कत नहीं है, एकदम जीरो लेवल से, बच्चा लेवल से हाई लेवल तक। लोग को पढ़ाने का यही शैली है, स्टार्ट करते हैं जीरो लेवल से स्टार्ट करते हैं और अंतिम जाते जाते हम लोग हाई लेवल बंद करते हैं। तो विभिन्न प्रकार की अभिक्रियाएं का मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिएक्शन, हर बात जीरो लेवल से पढ़ाई जाएगी और जीरो लेवल मान के चलेंगे कि आप रिएक्शन क्या, रिएक्शन के नामे नहीं सुने, पहला बात रिएक्शन के नामे सुन रहे हैं, वहां से एकदम जीरो चलेंगे आप। रिएक्शन जब पढ़ लेंगे तब फिर सिखाएंगे कि रिएक्शन काम कैसे करता है। रिएक्शन पहले सिखाएंगे कि ऐसे रिएक्शन होता है, फिर बताएंगे कि रिएक्शन ऐसे ही काहे होता है, रिएक्शन काम कैसे करता है, इसको कहते हैं रिएक्शन मैकेनिज्म। मैकेनिज्म मतलब काम कैसे करता है, उसका क्रिया विधि क्या है, मतलब अभिक्रिया का क्रिया विधि क्या है। फिर हम लोग पढ़ेंगे हाइड्रोकार्बन। मैट्रिक में क्वेश्चन होता है कि हाइड्रोकार्बन किसे कहते हैं, और आईएससी में चैप्टर हो जाता है कि हाइड्रोकार्बन क्या है, मतलब हाइड्रोकार्बन एक चैप्टर उभर के आया है और इसका डिटेल जानकारी हम लोग हाइड्रोकार्बन।
के बाद पर्यावरणीय रस, पर्यावरणीय रसायन, इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री, इसमें आपको प्रदूषण के बारे में पढ़ाएंगे, संकट के बारे में। आपको हम जल संकट खूब से पढ़ाएंगे और हमारे पास जल संकट आने वाला। मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं, कोरोना में जितना महामारी हुआ था कई गुना ज़्यादा महामारी जल के लिए होगा और जल संकट बहुत जल्द ही आने वाला। कई राज्यों में संकट आ चुका है और इसका मार लोग झेल भी रहे हैं। और कोरोना से ज़्यादा मार होगा, दर्दनाक मार होगा जल के लिए होगा। हर प्रकार के परेशानियां हम लोग ऐसे हम लोग ऐसा एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में सब के बारे में पढ़ेंगे, क्या क्या समस्या, प्रदूषण एक समस्या है तो इसका निदान कैसे, प्रदूषण फैल क्या रहा है इसका निदान कैसे, पानी जो उसका ग्राउंड लेवल है नीचे जा रहा है तो उसका समस्या, पानी कैसे बचाएंगे, इस सभी का स्टडी एनवायरमेंटल केमिस्ट्री। और पानी पर मैं गर्दा चर्चा करूंगा, अच्छा खासा क्लास लूंगा। अब वीडियो यूट्यूब पर गर्दा पानी संकट के बारे में अच्छा बाहर हम लोग करेंगे, यानी इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से शुरू करेंगे एनवायरमेंटल केमिस्ट्री को एकदम अच्छे से, ताकि इसको बारे में न पढ़ने वाले व्यक्ति को जल संकट जब आएगा तो उससे आने ही नहीं दीजिए, जल संकट ज़्यादा बेहतर आपके लिए। थोड़ा सा आगे बढ़, सिलेबस ऑफ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। सबसे पहले आपको हम रासायनिक सूत्र पढ़ाएंगे, कैसे फार्मूला लिखा जाता है, कैसे फार्मूला को पढ़ा जाता है, कैसे रिएक्शन को बैलेंस किया जाता है। आपको रिएक्शन बनाने नहीं आता है, फार्मूला बनाने नहीं आता है, कोई समस्या नहीं है, जीरो लेवल से यहीं से हम लोग चालू करेंगे रासायनिक फॉर्म, केमिकल फार्मूला से एकदम। दूसरा बात परमाणु संरचना, दूसरा बात क्या चालू होगा, परमाणु संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ, क्या स्टार्ट होगा, स्ट्रक्चर ऑफ एटम। आप इसके बारे में पढ़, परमाणु संरचना दो बार आपको पढ़, कुछ परमाणु संरचना फिजिकल में ही पढ़ा और घटाव गुना भागा पढ़ाएंगे। परमाणु संरचना हम दो जगह पढ़ाएंगे, एक फिजिकल में पढ़ाएंगे जोड़ घटाव गुना भाग रहे, और परमाणु संरचना इनऑर्गेनिक में पढ़ाएंगे उसमें जोड़ घटाव गुना भाग नहीं रहेगा, एस पी डी एफ रहेगा, इलेक्ट्रॉन। दोनों का परमाणु संरचना थोड़ा अलग अलग है, फिजिकल का थोड़ा अलग है और इनऑर्गेनिक का थोड़ा अलग है, लेकिन है दोनों परमाणु। आवर्त सारणी इसके बाद पढ़ाएंगे, टेबल पढ़ाएंगे जो आपने देखा होगा पीरियड के बारे में अच्छे से जानकारी। जानकारी। इसके बाद रासायनिक बंधन की जानकारी दी जाए, केमिकल बॉन्डिंग।
इसके बाद तीन लेसन और हाइड्रोजन पढ़ना है, इस ब्लॉक के तत्व पढ़ना है और पी ब्लॉक के तत्व। सब लेसन अगर मिला लेते हैं, लेसन मैं पढ़ाऊंगा इलेवेंथ क्लास पढ़ाता हूं। चलिए मैं आपको बता दूं, देखिए तीन लेसन ये हो गया आपका, ये बढ़िया से तीन लेसन और सात, ये सात लेसन फिजिकल का है, सात लेसन फिजिकल का है और सात लेसन ऑर्गेनिक का है और सात लेसन इनऑर्गेनिक का है। तो टोटल लेसन अगर मैं क्लियर कर लूं, लेसन की मैं बात कर लूं तो सत्या इक्कीस लेसन मैं आपको और इसमें एप्लीकेशन का भी कुछ मदद लूंगा और कुछ यूट्यूब का भी मदद। इतना फिजिकल का टॉपिक है सभी के सभी, अभी तो नहीं, अभी क्या क्या होता है वो तो बात की बात, लेकिन मैं आपको इक्कीस लेसन दोनों प्रकार से मदद ली जाएगी, एप्लीकेशन का भी कुछ और यूट्यूब का मैक्सिमम पढ़ाई यूट्यूब रहेगा, कुछ टॉपिक एप्लीकेशन माफ कीजिए, हमारी भी कुछ होती है, हमारी भी आप समझ जाएंगे, आपको लगेगा कि सर जी की बड़ी मजबूरी थी, तुलना हमारी मजबूरी आप समझ। मैं कुछ छोटी छोटी बातों आपको जब आप आए हैं आज, छोटी छोटी बातों में आप यहाँ से कुछ छोटी बातें हम बताना चाहते हैं। देखिए यहाँ से कुछ बातें बताना चाहते हैं आप। कहता है chemistry is a study of substance their property. ये डिफिनेशन है chemistry. Chemistry is a study of substance their properties structure and हो सके तो हम पर मेहरबानी याद कर लीजिएगा। तो मैं आपसे यही अनुरोध करूंगा, यहां से आप हर बात को अब याद करते। Chemistry is a study of substance their, याद ही करते चलिएगा तो होगा और हम पर यह मेहरबानी भी होगी। रसायन शास्त्र एक शाखा है विज्ञान का, रसायन शास्त्र एक शाखा है विज्ञान का। लिखना हम ऐसा करते हैं, लिख ही देते हैं, गलती से छूट गया होगा, गलती से विज्ञान शब्द छूट गया। रसायन शास्त्र विज्ञान की एक शाखा है, शाखा है जिसमें किसी पदार्थ का संगठन, गुण, ऊर्जा परिवर्तन और रचना संरचना का अध्ययन किया। तो किसी भी मटेरियल में अगर ये पेन है ना, हर रगन के बदलाव होंगे, दीजिएगा तो इसमें बदलाव हो जाएगा, लेकिन बदलाव पहले नहीं होगा। पहले ये कैसे बना उस संगठन का अध्ययन करेंगे, इसके अंदर क्या क्या गुण है उसका अध्ययन करेंगे, इसकी स्ट्रक्चर कैसा होता है, संरचना कैसा होता है, इसका स्टडी करेंगे, और इसमें क्या क्या परिवर्तन हो सकता है, ये सभी का अध्ययन। केमिस्ट्री का डिफिनेशन कहता है कि यह एक रसायन शास्त्र की विज्ञान की एक शाखा है जिसमें पदार्थ का संगठन, रचना संरचना और होने वाले परिवर्तन का अध्ययन ही रसायन शास्त्र कहलाती है। ये रसायन शास्त्र के बारे में कुछ नॉलेज आपको हम, चलिए यहाँ से कुछ ऑब्जेक्टिव है, स्टार लगा के हमने लिखा, आपको हर ऑब्जेक्टिव ध्यान रखना है। केमिस्ट्री की उत्पत्ति मिस्र देश से हुआ है। पहला ऑब्जेक्टिव मिस्र देश वाला जरा याद रखिएगा। केमिस्ट्री की उत्पत्ति मिस्र से हुआ है, याद रखिए। केमिस्ट्री की उत्पत्ति मिस्र देश से हुआ है। आगे, मिस्र का पुराना नाम केमिया है, जहां जहां गोल घेरे हैं सबको अच्छे से याद रखिएगा। मिस्र का पुराना नाम केमिया था, जैसे पटना का पुराना नाम पाटलिपुत्रा था। आज पटना में एक जगह है पाटलिपुत्रा मोहल्ला है, उस में रेलवे स्टेशन बना दिया गया, उस रेलवे स्टेशन का नाम पड़ा पाटलिपुत्रा। तो पटना का पुराना नाम पाटलिपुत्रा था, था और है भी। का मिस्र का पुराना नाम केमिया। मिस्र के काली मिट्टी को, एक काली मिट्टी को केमी का, मिस्र के काली मिट्टी को केमी कहा जाता था और केमिस्ट्री का पहला अध्ययन केमी। ये चारों ऑब्जेक्टिव आपको अच्छे से याद कर लीजिए तो हम पर भलाई हो जाएगा, हम पर आसानी हो जाएगी। अगर ये चारों ऑब्जेक्टिव आप भूल जाते हैं तो। केमिस्ट्री की उत्पत्ति मिस्र देश से हुआ था। मिस्र का पुराना नाम केमिया था, एक काली मिट्टी कहा जाता था और केमिस्ट्री का पहला अध्ययन केमिस्ट्री किंग कहलाया, लेकिन बाद में इसका नाम केमिस्ट्री रख दिया गया, रसायन शास्त्र रखा। इतना ऑब्जेक्टिव आप अच्छे से कमांड कर लीजिएगा। उसके बाद एक ऑब्जेक्टिव है फादर ऑफ केमिस्ट्री लिवोसिए, लिवोजियर को कहा जाता है। हिंदी अंग्रेजी सब हम लिख दिए tension. Father of chemistry Lavoisier, Lavoisier को कहा जाता है। लिवोजियर को फादर ऑफ केमिस्ट्री कहते हैं। लिवोजियर का जन्म जरा ध्यान से देखिएगा, लिवोजियर का जन्म फ्रांस के राजधानी, लिवोजियर का जन्म फ्रांस के राजधानी पेरिस में 26 अगस्त 1743 को। लिवोजियर का जन्म फ्रांस के राजधानी 26 अगस्त सत्रह। लिवोजियर की मृत्यु 8 मई अठारह सौ चौरानवे को, 8 मई अठारह सौ आठ मई अठारह सौ अठारह नहीं सत्रह सौ चौरानवे।
सत्रह सौ चौरानवे, सत्रह सौ चौरानवे, आठ मई सत्रह सौ चौरानवे। अब थोड़ा सा हम लोग विश्व विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। कभी भी आपको कंपटीशन आ सकता है कि विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो पदार्थ का कणिका सिद्धांत कौन था, तो और विज्ञान का पहला परिभाषा रॉबर्ट बॉयल ने दी, याद रखिए। विज्ञान का पहला परिभाषा, पहला परिभाषा रॉबर्ट बॉयल ने दी। इतना बात आप याद रखिएगा। तो कल हम इसी चैनल पर यानी Maths By Ashutosh, आप अपने दोस्तों तक जितना भी विश्व मैट्रिक पास किए हैं सभी दोस्तों तक ये वीडियो पहुंचाइए और अपने दोस्तों के हमारे आने वाले हर वीडियो यानी M.K Ranjan के आने वाले हर वीडियो आप अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं, और उनको पढ़ने के लिए प्रेरित कीजिए। पढ़ाई ही है जो आपके जीवन की जो अंधेरा है ना, अंधकार दूर कर देगा एक दीपक, एक पर लाइट की। कोशिश करूंगा कि आप एक अच्छा नागरिक बने, अच्छे ओहदे पर चले जाएं, अच्छे जगह पर चले जाएं। के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा खास कर। तो मैं तो कोशिश यही करूंगा कि आप केमिस्ट्री हम ही से पढ़ें, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ें। और आप सभी जितना लोग वीडियो देखते हैं सभी लोग से यही उम्मीद करेंगे केमिस्ट्री आप हम, ताकि हमें भी गर्व से लगे लोग हमसे केमिस्ट्री। तो हम फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। चैनल याद रखिएगा Maths By Ashutosh Sir से। फिर यही तक आज की।